नए drawing के साथ उपस्थित हुआ हूँ और आज का जो drawing है फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है, क्योंकि फ्रेंड्स जैसे ही आप लोग प्रोग्राम बनाते हो, चाहे वो सीएनसी का प्रोग्रामर हो, वीएमसी का प्रोग्रामर हो या फिर कितने भी टेक्निकल कंसेप्ट हों, जो भी इंडस्ट्री में वर्क कर रहा हो, एक्सपीरियंस हो, नॉन एक्सपीरियंस हो, फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस बंदा हो, एक्सपीरियंस कैंडिडेट हो, सबके लिए ये वीडियो है। क्योंकि जितने भी इंडस्ट्री है ना, उस इंडस्ट्री में यदि आप लोग वर्क कर रहे हो तो उस वर्क में जो एक पर्टिकुलर एक drawing लगी होती है, जो मशीन पे जो बंदा काम करता है उसका पर्टिकुलर एक drawing लगी होती है, उस drawing को पढ़ना यदि आप लोगों को आ गया, मैं बता दूं, उस drawing को यदि आप लोगों को पढ़ना आ गया, उसको सिंबल को आप लोगों को जानना आ गया ना, तो डेफिनेटली आप लोगों को एक अच्छा ऑपरेटर, एक अच्छा प्रोग्रामर और आने वाले में, आने वाले समय में एक अच्छा इंजीनियर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता, इम्पॉसिबल। लेकिन फ्रेंड्स उसके बीच में जो स्ट्रगल है ना, बहुत ही ज़्यादा हार्ड है और उसी स्ट्रगल के बीच में जितने भी हार्ड वर्क कर लेते हैं, जो इंजीनियर्स होते हैं, जो कैंडिडेट होते हैं, वही एक दिन आने वाले समय में एक बेटर और एक कामयाब इंसान बनते हैं, कामयाब इंजीनियर बनते हैं। तो वो पॉसिबल कैसे है? छोटी-छोटी चीज़ों पे आप लोगों को ध्यान देना होगा, छोटे-छोटे drawing को आप लोगों को रीड करना होगा और छोटे-छोटे drawing के साथ जैसे ही आप लोग प्रोग्राम बनाएंगे, जब तक आप लोग drawing के बारे में नहीं जानेंगे, drawing के पूरे कंसेप्ट को क्लियर नहीं करेंगे, ठीक है। बेसिकली मैं टर्निंग की प्रोग्रामिंग की बात कर रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। और सीएनसी से रिलेटेड जो, जो है अपना यूट्यूब चैनल पे engineer sk0.1 पे, ठीक है, वहाँ पे जो है एक प्लेलिस्ट बनाई गई है जहाँ पे लगभग अट्ठारह सौ सत्रह से अट्ठारह वीडियो अपलोड कर दिए गए हैं सीएनसी प्रोग्राम की। तो एक नंबर से आप लोग देखना स्टार्ट कीजिएगा और सत्रह नंबर तक आप लोग देखिए, वन से लेकर वन टू सेवनटीन वीडियो तक आप लोग वॉच कीजिए। डेफिनेटली मैं गारंटी देता हूँ उसके बीच में आप लोगों को कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है, और कुछ रॉन्ग लगे उसके लिए भी सजेस्ट, सजेस्ट कीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग प्रोग्रामर तभी बन सकते हो जब आप लोगों को अच्छे ढंग से पूरी वीडियो को वॉच करोगे। और हाँ, जब तक आप drawing टर्निंग का जो drawing होता है, जब तक आप उसको रीड करना नहीं जानोगे, डेफिनेटली थोड़ी सी प्रॉब्लम बढ़ने वाली है आप लोगों को। आप लोग drawing read करना जान गए तो डेफिनेटली आप लोग प्रोग्राम बना लोगे। मैं वादा करता हूँ कि आप लोगों को सिखा के ही रहूँगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी को ओपन कर लीजिएगा। और प्लेलिस्ट में जो है अलग-अलग गैलरी बनी हुई है, ठीक है। अपना ठीक है, अलग-अलग गैलरी बनी है, जैसे प्रोग्रामर प्रोग्रामिंग की गैलरी अलग बनी है, ठीक है, अदर गाइडलाइंस की गैलरी अलग बनी हुई है, मेजरमेंट टूल की गैलरी अलग है और ड्राइंग की अलग है, ठीक है। तो आप लोग जो चीज़ आप लोगों को चाहिए प्लेलिस्ट पे आप लोग को सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो आज पार्ट नंबर थ्री लेके आऊँ, टू तक मैंने ड्राइंग अपलोड कर दिया हूँ, ठीक है। तो ड्राइंग के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। यदि आप लोग को ड्राइंग पढ़ना आ गया तो डेफिनेटली मैं one hundred one percent guarantee ले सकता हूँ कि आप लोग प्रोग्रामिंग कर लोगे, ठीक है। तो थोड़ी सी आप लोग ध्यान से पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा, थोड़ी सी वीडियो लंबी ज़रूर होगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये सब चीज़ें मैं जो है बहुत तेज़ी से बताना, मैं तो बता दूंगा लेकिन आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। बहुत तेज़ी से रीड करना, बहुत तेज़ी से कंसेप्ट को क्लियर करना बहुत ही कोई वैसी बात नहीं है, ठीक है, लेकिन समझना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आप लोग चैनल पे नए हैं तो ज़रूर आप लोग को मैं सिखा के ही रहूँगा, आप लोग ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, ज़रूर सिखाऊंगा मैं और हंड्रेड परसेंट सिखा दूंगा। सीएनसी प्रोग्रामिंग ड्राइंग, इसके बिना प्रोग्राम बनना संभव नहीं है, ये तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी। यदि आप लोग को नहीं रीड करना आता तो बना नहीं पाओगे, बना लोगे पर कंसेप्ट को क्लियर नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, थोड़ी सी वीडियो लंबी ज़रूर होगी लेकिन वीडियो लंबी से कुछ लेना देना नहीं है। आप लोगों को जो है क्या चाहिए, स्किल्स चाहिए, तो मैं बताऊंगा स्किल्स, मैं सिखा रहा हूँ, आप लोग सिर्फ सीखिए, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अगर कुछ डाउट है तो, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो आप लोगों को ड्राइंग क्लियर होना चाहिए। बेसिकली मैं टर्निंग के बारे में अभी बता रहा हूँ, आने वाले समय में जैसे ही और कुछ बताने की आवश्यकता रहेगी, सबसे पहले आप बेसिक से स्टार्ट कीजिएगा। बेसिक स्टार्ट करने के बाद ही आप लोगों को सब कुछ पॉसिबल है, इसके बाद इसके हाई लेवल जाने के लिए, ठीक है। क्योंकि हमको चलना आय-, चलना आया नहीं और उड़ना सीखने, सीख रहे हैं, सीखने की कोशिश करें तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं ड्राइंग का सबसे मेन चीज़ देखा जाता है, ठीक है। ड्राइंग का सबसे मेन चीज़ क्या देखा जाता है, सबसे मेन चीज़ आप इसका डाया देखिए पहले, ठीक है। इसका डाया देखिए, इसका डाया जो दिखाया गया है यहाँ पे हंड्रेड दिखाया गया है और टोटल इसका लेंथ देखिए कितना है, ठीक है। इसका लेंथ टोटल देखिए कितना है, टू हंड्रेड एम एम में मानिएगा इसको। बेसिकली यहाँ पे इंडिया में अपना एम एम ही चलता है, ठीक है, एम के एस पर डाली, अक्सर यहाँ पे एम एम चलता है, ठीक है। और उसका जो बड़ा डायमीटर है वो हंड्रेड का है, उसके बाद जो छोटा डायमीटर है वो कितने का है, वो सेवनटीन का है। तो सबसे पहले जो हमारा रॉ मटेरियल होगा वो कितने का होगा, हंड्रेड का होगा, ठीक है। हंड्रेड का बार होगा, हंड्रेड का अपना क्या होगा कि एक रॉ मटेरियल होगा। उस रॉ मटेरियल के माध्यम से प्रोग्रामिंग करके हमको इस आकार का इस ढांचे का हमको क्या करना है कि कंपोनेंट को तैयार करना है। अब वो पॉसिबल कैसे है, जब आप इसको रीड करना जानेंगे तभी तो आप लोग उसका कोऑर्डिनेट निकाल पाएंगे। अब रीड ही नहीं करना जानेंगे तो कोऑर्डिनेट ही कैसे निकालेंगे, इम्पॉसिबल। तो डेफिनेटली आप लोग मेरी बात समझ रहे होंगे। I hope कि मेरी बातों को आप लोग बहुत केयर कीजिएगा, ठीक है, और ध्यान से पूरी वीडियो को वॉच करेंगे तभी ये जानना, सीखना, स्किल्स को अपने अंदर डेवलप करना ही पॉसिबल है। जब लोग आप मेरे टॉकिंग जो मैं कर रहा हूँ, आप लोगों से बात जो साथ कर रहा हूँ, तभी पॉसिबल है, ठीक है। तो आप लोगों के यहाँ तक समझ में आया। रॉ मटेरियल कितना लेंगे, हंड्रेड लेंगे, लेंथ उसका कितना रहेगा, टू हंड्रेड रहेगा, ठीक है। चलिए चलिए आगे देखिए, और ये अपना सेक्शनिंग लाइन है जो मिडल की जो, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ तक आप लोगों को पता चल गया। बे में जो डाया है रॉ मटेरियल का हंड्रेड है, लेंथ इसकी टू हंड्रेड है, ठीक है। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं अपना जीरो जीरो से, ठीक है। चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे छोटा डायमीटर जो है फ्रेंड्स, सबसे छोटा डायमीटर अपना कितना है, तीस का है। तीस का सबसे छोटा डायमीटर है। सॉरी फ्रेंड्स, सबसे छोटा डायमीटर कितना है, ट्वेंटी सिक्स का है। ट्वेंटी सिक्स का सबसे छोटा डायमीटर है। उसके बाद उससे बड़ा जो डायमीटर है वो कितने का है, उससे बड़ा जो डायमीटर अपना है, सबसे छोटा डायमीटर ट्वेंटी सिक्स का है, उससे बड़ा डायमीटर कितने का है, थर्टी का है, थर्टी एम एम का। अब ये ट्वेंटी सिक्स कहाँ से आया, क्योंकि फ्रेंड्स थर्टी एम एम पे हम लोगों को, थर्टी एम एम पे हम लोगों को क्या है ना कि थर्टी एम एम अपना बड़ा डायमीटर है और उस पर फ्रेंड्स हमका टू एम एम का चैम्फर लगा है, तो थर्टी टू एम एम का लेंथ है तो उसका डायमीटर हो जाएगा डबल, चार हो जाएगा, और थर्टी में से फोर जाएगा तो ट्वेंटी सिक्स बचेगा, इसलिए छोटा डायमीटर ट्वेंटी सिक्स हुआ, बड़ा डायमीटर अपना थर्टी हुआ, तो ये वाला डायमीटर थर्टी हो गया, ठीक है। और उसके बाद इसकी जो टोटल लेंथ है, इसकी जो टोटल लेंथ है ये ऊपर दर्शाया गया है, टोटल लेंथ यहाँ पे फिफ्टीन है फ्रेंड्स, ठीक है। और यहाँ पे टोटल लेंथ फिफ्टीन है, और उसके बाद यहाँ पे जो चैम्फर लगा है फ्रेंड्स वो टू एम एम का पंद्रह डिग्री पे चैम्फर लगा है। ये सारी वीडियो मैं चैम्फर की सब कुछ मैं प्रोग्राम में बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे चैम्फर लगा है, आप लोगों को समझ में आया इतना। उसके बाद यहाँ पे जो है टेन एम एम क्या हुआ, आगे बढ़ा, यानी यहाँ पे टेन एम एम लेंथ में आगे बढ़ा, और उसका जो आगे बढ़ा और उसका जो डायमीटर है, उसका जो डायमीटर है वो ट्वेंटी सिक्स है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद जैसे ही बड़, उसके बड़े डायमीटर पे पहुंचा, उसका डायमीटर अपना फोर्टी दिया है, ठीक है, फोर्टी दिया है। और यहाँ से टेपर गया है, यहाँ से टेपर करता हुआ चला गया है और जहाँ पे जाके टेपरता अपना फिनिश्ड हुआ है वहाँ का डायमीटर अपना सिक्सटी एम एम है, ठीक है, और सिक्सटी एम एम है। और यहाँ पे सिक्सटी एम एम के बाद हम लोग क्या है कि आर फाइव यानी रेडियस अपना फाइव का लगा है। तो जब रेडियस अपना फाइव का होता है तो डायमीटर उसका डबल होता है, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ से रेडिएट स्टार्ट करना है, ठीक है, यहाँ से रेडिएट स्टार्ट करोगे और से, सेवनटीन डायमीटर तक आप लोग जाओगे, यानी यहाँ का जो डायमीटर होगा वो डायमीटर कितना होगा, सत्तर का डायमीटर होगा और सत्तर के डायमीटर पे पाँच का जो है रेडियस लगेगा, क्योंकि रेडियस का डबल होता है डायमीटर, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जब डायमीटर स्टार्ट होगा, यहाँ से जब डायमीटर स्टार्ट होगा वहाँ पे टेन के लगा है, तो यहाँ से जब स्टार्ट करके जब यहाँ पे पहुँचेगा फ्रेंड, तो यहाँ पे, यहाँ पे जब पहुँचेगा तो यहाँ का जो डायमीटर है, ठीक है, यहाँ का जो डायमीटर है वो यहाँ पे दर्शाया गया है हंड्रेड, ठीक है, यहाँ पे दर्शाया गया हंड्रेड और हंड्रेड दर्शाया गया है और वहाँ पे जो रेडियस लगी है वो टेन की लगी है, ठीक है फ्रेंड्स। और इसकी जो लेंथ है फ्रेंड्स वो ट्वेंटी एम एम की है, ठीक है, वह ट्वेंटी एम एम की है। और देन उसके बाद यहाँ पे डाउन हुआ है कुछ, डाउन होने के बाद यहाँ पे सत्तर की फिर डायमीटर से उसको पचास एम एम के, पचास एम एम लेंथ में फिर यहाँ पे लेंथ दिया गया है। और उसके बाद, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे हंड्रेड का डायमीटर है। आप लोगों को ये क्लियर हुआ होगा, ठीक है, इतना तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा हार्ड नहीं है, कुछ भी ज़्यादा टफ नहीं है, बस आप लोगों को केयर करना है, ठीक है। तो ये रहे आज की ड्राइंग जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड ड्राइंग है। आने वाले समय में मैं इसी तरह से प्रोग्राम भी अपडेट करूँगा आप लोगों के सामने। तो आप लोग ड्राइंग को अच्छे ढंग से रीड कर लीजिएगा एक बार अपने से, अगर कुछ उसमें डाउट लग रहा है तो कमेंट कीजिएगा। और यदि आप लोग जो है अभी इंस्टाग्राम पे हमको ज्वाइन नहीं किया है तो इंस्टाग्राम का जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद आप लोग जो है टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन हुए हैं तो टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप।